तो आज के इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं कि अगर आप Google Adsense से अर्निंग कर रहे हो यानी पैसे कमा रहे हो तो Google Adsense में कम अर्निंग होती होगी, कम पैसे आता होगा, तो उसे डबल कैसे करना है। दोस्तों इस वीडियो में इसी चीज़ का जानकारी देने वाला हूं और ये चीज़ जो है बिल्कुल लीगल है। यहाँ पे जो है कोई जो है टिप्स और ट्रिक्स मैं नहीं बताने वाला हूँ, ठीक है। जो चीज़ आपको करना पड़ेगा तो करना पड़ेगा यहाँ पे, चाहे आप YouTube से पैसे कमा रहे हो, क्योंकि YouTube पे भी जो है Google Adsense link होता है, ठीक है। और अगर आप ब्लॉगर पे हो, जैसे कि आप देख रहे हो कि यहाँ पे ब्लॉगर ओपन है, तो ब्लॉगर पे भी Google Adsense link होता है। तो अगर आप यहाँ पे ब्लॉगर पे भी Google Adsense को लिंक करके पैसे कमा रहे हो, अगर कम पैसे आ रहा है, कम अर्निंग हो रही है, तो उसे डबल कैसे करना है, चाहे आपका वेबसाइट कहीं पे भी हो। यानी मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी भी जगह से Google Adsense के थ्रू अर्निंग कर रहे हो तो Google Adsense का अर्निंग जो है डबल कैसे करना है, दोस्तों यहाँ पे इसी चीज़ का जानकारी देने वाला हूँ। तो देखते रहना है इस वीडियो को अंत तक। अगर ये जानकारी सही लगे तो कर देना है इस वीडियो को Like. तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो सबसे पहले आपको बता दूं Youtube के बारे में। देखो Youtube पे भी होता क्या है, होता कुछ नहीं है, बस यहाँ पे सही से काम करना पड़ता है, सही से कीबोर्ड पे काम करना पड़ता है। और यहाँ पे जैसे कि आपको बता दूं, जो नए यूजर होते हैं, जो नए यूजर होते हैं तो YouTube पे करते क्या है कि उसका जो है Google Adsense link भी हो जाता है, Google Adsense का अप्रूवल भी मिल जाता है, लेकिन वो करते क्या है कि अपने वीडियो को जो है बार बार जो है ओपन करके देखते रहते हैं। अब यहाँ पे आपको बता दूं कि देखो वीडियो को ओपन करके देखने से यहाँ पे लगेगा कि होता कुछ नहीं है। यहाँ पे बहुत सारे लोग सोचते होंगे कि अगर हम अपने वीडियो को ओपन करते हैं और उस पर ऐड जो चलता है Google Adsense का हमारा या आपका होता है, अपने ऐड पे अगर आप क्लिक करते हो तो आपका Google Adsense जो है 30 दिन के लिए डिसेबल हो जाता है। फिर बाद में चल के 30 दिन के बाद तो सही हो जाता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो है बहुत ही बड़ा जो है प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है अगर अगर आप अपने वीडियो के ऐड पे क्लिक नहीं करते हो तो भी। तो यहाँ पे देखो जैसे कि आप अपने वीडियो को ओपन किया और उस पे ऐड चल रहा है और सभी वीडियो को जो है आप देख रहे हो और उस पे ऐड चल रहा है, ठीक है। यानी नए यूजर जो है ये गलती करता ही है, करता है। ये हमने भी गलती किया है और बहुत सारे लोगों ने गलती किया है। तो यहाँ पे जो है एक प्रॉब्लम होती है जो कि उस चीज़ पे गौर नहीं कर पाते हैं। दोस्तों अगर आप अपने वीडियो को ओपन करते हो उस पर ऐड जो चलता है तो यहाँ पे जो है तीस दिन के लिए आपका Google Adsense disable हो जाएगा अगर आप अपने ऐड पे क्लिक करते हो तो। बाकी और भी ज़्यादा अगर आप गलती करते हो तो परमानेंटली जो है आपका Google Adsense disable हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप अपने ऐड पे नहीं क्लिक कर रहे हो, सिर्फ वीडियो ओपन करके देख रहे हो और उस पे ऐड जो चलता है, तो वहाँ पे होता क्या है कि सबसे जो मेन चीज़ होती है दोस्तों सीटीआर होती है। Youtube पे जो है पेज आरपीएम दिखता है, ठीक है। तो ये पेज आरपीएम जो है आपका कम हो जाता है, ठीक है।
तो पेज आरपीएम को सही रखने के लिए आपको करना क्या होगा कि अपने वीडियो को बार-बार ओपन करके नहीं देखना है, बस वीडियो अपलोड कर देना है और उसके बाद छोड़ देना है। अगर आपको चेक करना है तो वीडियो अपलोड करने से पहले उस वीडियो को आप देख के चेक कर सकते हो। और यहाँ पे जो है वीडियो अपलोड करने के बाद उसके बाद ओपन करके चेक करने की क्या ज़रूरत है। तो यहाँ पे बार-बार अपने वीडियो को ओपन करके देखते हो तो आपका जो है पेज सीटीआर जो होता है, पेज आरपीएम जो होता है वो कम जाता है। और ऐसे में जो होता क्या है कि आपका जो अर्निंग है वो आधा हो जाता है। अगर आप इस तरीके से काम नहीं करोगे तो आपका जो अर्निंग डबल हो जाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे आ जाता है कि देखो अच्छे से कीवर्ड पे काम भी करना होता है। तो अगर आप कीवर्ड रिसर्च नहीं कर पा रहे हो सही से, देखो कीवर्ड होता क्या है, जैसे कि आपने किसी भी वीडियो को ओपन किया है तो ये जो टाइटल होता है, टाइटल के अंदर में कीवर्ड होता है, ठीक है। जैसे कि आप कौन से कीवर्ड पे काम कर रहे हो, जैसे कि कौन सा आप जो है वीडियो बना रहे हो, चाहे आप गेमिंग से रिलेटेड बनाओ या ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड बनाओ, चाहे किसी भी चीज़ों से रिलेटेड बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो ऑनलाइन जो टूल होता है या ऑनलाइन जो वेबसाइट होता है या Online Earn Money होता है, इन सब पे जो है ज़्यादा पैसे आपको मिलेगा, ठीक। यानी अगर आपका टेक चैनल है तो और भी अच्छी बात है, टेक चैनल पे जो है ज़्यादा अर्निंग होती है, क्योंकि उस पे जो ऐड जो चलता है वो हाई क्वालिटी का ऐड चलता है। और वहाँ पे जो है क्या होता है कि उसका ऐड का जो अर्निंग जो होती है वो अच्छा खासा होती है। बाकी जो है बहुत सारे चैनल है तो उस पे जो है बहुत ही कम होती है। लेकिन यहाँ पे मैं खुला बता दिया हूँ कि बहुत सारे लोगों को लगेगा बुरा कि यार जिसका टेक चैनल है वही सिर्फ जो है क्या है कि अर्निंग ज़्यादा करेगा, बाकी कम करेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। बाकी के चैनल पे जो है ज़्यादा व्यूज आते हैं तो वो ज़्यादा अर्निंग कर लेते हैं, लेकिन टेक चैनल पे कम ही व्यूज आते हैं लेकिन वो ज़्यादा अर्निंग कर लेते हैं। अब चलिए दोस्तों ये YouTube का बात हो गया। YouTube पे आपको करना क्या है कि वीडियो अपलोड करके छोड़ देना है, आपको अपने वीडियो को बार-बार ओपन करके नहीं देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने समझ गया। अगर दोस्तों कीवर्ड रिसर्च करने में दिक्कत हो रही है तो इस, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कीवर्ड रिसर्च टूल का जो है लिंक दे दिया हूँ, पाँच टूल आपको मिलेगा। अगर आप उसको देखना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हो और जो भी कीवर्ड रिसर्च टूल आपको अच्छा लगेगा उसको आप यूज कर सकते हो। तो बाकी चलिए दोस्तों अब यहाँ पे जो है वेबसाइट की बात कर लेते हैं। वेबसाइट पे भी सेम प्रोसेस है। देखो होता क्या है कि अगर आप अपने पोस्ट को पब्लिश कर रहे हो, चाहे आपका वेबसाइट वर्डप्रेस पे है या ब्लॉगर पे है या बिक्स पे भी है, कहीं पे भी है, मैं पहले ही बता दिया हूँ कि अगर आप Google Adsense के थ्रू अर्निंग कर रहे हो, ठीक है, तो Google Adsense को जो है बहुत सारे जगह पे लिंक किया जाता है। वेबसाइट पे भी लिंक किया जाता है, यानी ब्लॉगर पे भी लिंक किया जाता है, वर्डप्रेस पे भी लिंक किया जाता है और बिक्स पे, Youtube पे, बाकी और भी जगह पे। तो यहाँ पे जो है Google Adsense की बात हम कर रहे हैं कि अगर आप Google Adsense का अर्निंग डबल करना चाह रहे हो तो क्या क्या चीज़ करना पड़ेगा, तो Youtube के बारे में आपको बता दिया हूँ। अब सुन लो वेबसाइट के बारे में। दोस्तों वेबसाइट पे होता क्या है, जैसे कि यहाँ पे होता क्या है, जैसे कि आपने पोस्ट कर दिया, पोस्ट करने के बाद इसे जो है प्रीव्यू करके देख सकते हो कि हमारा पोस्ट दिखता कैसा है। लेकिन डायरेक्ट आप जो है गूगल पे सर्च करोगे, जैसे कि यहाँ पे चलिए मैं क्लिक करता हूँ, न्यू विंडो ओपन कर लिया। अब यहाँ पे जो है Research Tech News लिखता हूँ, ठीक है, Research Tech News हमने सर्च कर दिया और उसके बाद ये तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद जो है दोस्तों यहाँ पे क्या है कि ऐड चलेगा। तो वेबसाइट पे भी जो है Google Adsense का ऐड चलता है, देख सकते हो कि Google Adsense का ऐड चल रहा है। बाकी जो है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कि Google Adsense का ऐड चलता है, बाकी और भी पेज के अंदर में ऐड चलता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि नए यूजर जो है गलती करते हैं ये कि अपने ऐड पे जो है कई बार क्लिक कर देते हैं और उनको पता नहीं होता है कि ऐड पे क्लिक करने से होता क्या है। तो दोस्तों अगर आप ऐड पे क्लिक करते हो तो आपका जो है Google Adsense 30 दिन के लिए डिसेबल हो जाएगा। बाकी इससे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, लेकिन अगर आप ज़्यादा गलती करते हो तो परमानेंटली जो है आपका Google Adsense डिसेबल हो जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे आ जाती है बात कि अगर हम ऐड पे नहीं क्लिक करते हैं और यहाँ पे सिर्फ वेबसाइट को ओपन करके देखते हैं तो यहाँ पे होता क्या है कि आपका ऐड तो चलेगा, ऐड पे नहीं क्लिक करोगे तो भी फर्क पड़ेगा। फर्क ये पड़ेगा कि आपका जो सीपीसी जो है, पेज सीटीआर जो है वो कम हो जाएगा। चलिए डायरेक्ट जो है Google Adsense पे चल के आपको बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो है मेरा Google Adsense है और ये जो है दोस्तों बिल्कुल नया अकाउंट है, ठीक है। दूसरा और भी वेबसाइट है तो इससे लिंक है, ठीक। तो यहाँ पे आपको बता दूं कि देखो सबसे पहली बात आप अपने Google Adsense के जो अकाउंट है उसको चेक करना, ठीक है। और यहाँ पे जब आप आओगे तो यहाँ पे क्या है कि आपको जो है सीपीसी मिलता है। दोस्तों इसी का खेल है और किसी चीज़ का खेल नहीं है। अगर आपको अर्निंग करना है ज़्यादा तो यहाँ पे जो है आपको सीपीसी पे ध्यान देना पड़ेगा और यहाँ जो है पेज सीटीआर पे ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप अपने वेबसाइट को बार-बार ओपन करके देख रहे हो, अपने पोस्ट को बार-बार ओपन करके देख रहे हो, ठीक है, और उसके अंदर में ऐड चल रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपका पेज सीटीआर जो है कम हो जाएगा। पेज सीटीआर जितना ज़्यादा रहेगा उतना अच्छा रहेगा। और यहाँ पे सीपीसी अगर आपको 10 मिल रहा है, 20 मिल रहा है, जैसे कि 20 मिल रहा है सीपीसी, तो यहाँ पे क्या है कि एक क्लिक का 20 जो है आपको मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि सीपीसी एक है तो एक क्लिक का जो है क्या है कि एक मिला है, यहाँ पे जीरो जीरो दिख रहा है डॉलर और पॉइंट एक दिख रहा है। तो यहाँ पे इसी का खेल है। यहाँ पे अगर आप अपने ऐड को बार बार जो है देख रहे हो अपने वेबसाइट को ओपन करके, यहाँ पे तो दिक्कत हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे ऐसा काम नहीं करना है। बाकी दोस्तों कोई और टिप्स और ट्रिक्स है नहीं Google Adsense की जो है अर्निंग बढ़ाने का। अगर आप इसके अलावा और भी कोई काम करते हो तो ऐसे में जो है आपके Google Adsense पे खतरा आ जाएगा और Google Adsense जो है डिसेबल हो जाएगा। तो ये जो है दोस्तों मैं लीगल बात आपको बताऊँ, लीगल चीज़ बताऊँ, तो ये चीज़ जो है आपको ट्राई करना है और देखना है, और उसके बाद जो है आपकी देखना सच में अर्निंग जो है डबल होना शुरू हो जाएगी। यहाँ पे अगर आप अपने ऐड को बार बार देखते हो तो उस पर जो है इम्प्रेशन बढ़ता है दोस्तों, ठीक है, इम्प्रेशन ऐड पे इम्प्रेशन बढ़ता है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि इम्प्रेशन जब आता है तो, तो Google Adsense जो है उसको जो है क्या है कि काउंटिंग कर लेता है, फिर उसी हिसाब से पेज सी टी आर आपको देगा, उसी हिसाब से सी पी सी देगा, और यहाँ पे जो है पेज आर पी एम जो है उसी हिसाब से देगा। अगर आप अपने ऐड को बार बार नहीं देखोगे तो सब कुछ आपका ठीक रहेगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे मेन चीज़ आ जाती है कि अच्छे से कीवर्ड पे भी काम करना है। जैसे कि मैं आपको बता दिया हूँ कि YouTube पे भी कीवर्ड पे काम किया जाता है, तो आप जो है वेबसाइट पे भी काम करते हो तो कीवर्ड आपको पता होना चाहिए, कौन से कीवर्ड पे लोग जो है कितना सर्च करते हैं, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, ठीक है। गूगल के अंदर में कितना सर्च करते हैं उस पे, उस पे जो है कितना सीपीसी मिलता है, कितना पेज आरपीएम मिलता है, कौन कौन से कंट्री में जो है उस कीवर्ड को सर्च किया जाता है, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। तो अगर आप ये चीज़ जानना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कीवर्ड रिसर्च टूल का लिंक दे दिया हूँ। आपको जो है पाँच कीवर्ड रिसर्च टूल मिलेगा जो कि सबसे बेस्ट है, जो कि सबसे अभी के डेट में टॉपर है वो दोस्तों। तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके कीवर्ड रिसर्च टूल को भी चेक करना। बाकी जो भी आपको बताया हूँ बस यही आपको करना पड़ेगा आपको अपने एडसेंस की अर्निंग डबल करने के लिए। बाकी चलिए दोस्तों, अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना है Like. अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना है Subscribe. Subscribe करने से ये फायदा होगा कि आगे इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।